9th class के chapter 12 के theorem 12.1.6 के ऊपर डिस्कशन करेंगे। ये इस चैप्टर का लास्ट theorem है। इससे पहले हमने सारे theorems के ऊपर डिस्कशन कर ली हुई है। चलिए इसकी स्टेटमेंट से स्टार्ट करते हैं। The bisectors of the angles of a triangle are concurrent. कहते हैं कि आपके, आपने एक ट्राइंगल लेनी है और उस ट्राइंगल में जो भी एंगल्स होंगे आपने उनको बाइसेक्ट करना है और बाइसेक्ट करने के बाद आपने चेक करना है कि क्या वो एक पॉइंट पे मीट करे हैं और ये ही बात आपने प्रूव करवानी है कि क्या वो एक पॉइंट पे मीट करते हैं कि नहीं। अब इस बात को मैंने यहाँ पे हम जो ट्रायंगल यूज़ करते हैं वो कुछ इस तरह की होती है, कुछ इस तरह की। Theorem 12.1.3 में मैंने ये बात क्लियर करवाई है कि हम ये ट्रायंगल क्यों यूज़ करते हैं। आप उस theorem को देख लें, आपको पता चल जाएगा। चलिए हम इस theorem के ऊपर डिस्कस स्टार्ट करते हैं। हमारे पास ट्रायंगल कुछ किस तरह की है कि ये हमारे पास एक ट्रायंगल है, ठीक है, यहाँ पे भी हमारे पास एंगल है, यहाँ पे भी हमारे पास एंगल है और यहाँ पे भी एंगल होगा, लेकिन हम यहाँ पे ड्रॉ नहीं करेंगे क्योंकि हमने उस बात को प्रूव करवाना है। हम यहाँ पे नेम दे देते हैं इस ट्रायंगल को ए, बी और सी का, ठीक है। और जब हम इस ट्रायंगल को बाइसेक्ट करते हैं, बाइसेक्ट का मतलब होता है कि हाफ कर देना, उसका नासिफ कर देना। इस ट्रायंगल को बाइसेक्ट करते हैं तो इसको आगे मूव करवाते हैं तो ये इस पॉइंट पे आके मीट करता है, ठीक है। इसका मतलब है कि इसकी जो लेंथ है और जो एंगल है वो दोनों चीज़ें सेम है, जिसकी वजह से हम यहाँ पे एक स्मॉल एक सिंगल लाइंस का यूज़ करते हैं। अब हम जब इस एंगल को बाइसेक्ट करते हैं तो ये एंगल कुछ इस पॉइंट पे आके मीट करता है और यहाँ पे हम डबल लाइन का यूज़ करते हैं। डबल लाइंस का मतलब है कि इनके एंगल्स तो सेम है लेकिन इनकी लेंथ सेम नहीं है। अब क्या है कि ये इस पॉइंट को हम नेम दे देते हैं आई का, ठीक है। और ये जो बाइसेक्शन हुई है ये यहाँ तक हुई थी। आगे हमने ये जो किया है ये ए बी का राइट बाइसेक्टर है। अगर हम बी सी का राइट बाइसेक्टर करें तो वो हमारे पास कुछ इस तरह से आ जाएगा। ए सी का राइट बाइसेक्टर करें तो वो हमारे पास कुछ इस तरह से आ जाएगा। राइट बाइसेक्टर का मतलब होता है कि परपेंडिकुलर कर देना, 90 के एंगल के ऊपर हाफ कर देना। ये हमारे पास ए सी साइड है, हमने क्या किया कि 90 के एंगल पे उसको हाफ कर दिया। अब हमने ये बात प्रूव करवानी है कि क्या अगर हम ए वाले एंगल को अगर हम बाइसेक्ट करें, कि अगर हम ए जाविया ए का भी अगर हम नासिफ कर दें तो क्या वो भी आई पॉइंट पे आके मीट करेगा। ये बात हमने प्रूव करवानी है।
इसको हम नेम दे देते हैं एफ का, इसको नेम दे देते हैं ई का, और हम इसको कह देते हैं कि ये हमारे पास इन पॉइंट्स को हम नेम दे दिया। अब नेम देने के बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आता है कि हमने राइट बाइसेक्टर क्यों लिया। राइट बाइसेक्टर हमने, हम सिंपल वर्डिंग में कह सकते हैं कि राइट बाइसेक्टर की मदद से हमने इस बात को प्रूफ करवाना है कि जो एंगल ए, बी और सी के जो बाइसेक्टर हैं वो एक पॉइंट पे आके मीट करते हैं। इन सहारों की मदद से, इन सपोर्ट्स की मदद से हमने ये बात प्रूफ करवानी है कि ये हमारे पास एंगल ए, बी और सी के जब हम बाइसेक्टर करते हैं तो वो एक पॉइंट आई के ऊपर मीट करते हैं। चलिए इस पे बात स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम अपने गिवन में लिखते हैं कि हमें गिवन में क्या दिया गया है। हमें गिवन में एक ट्राइंगल दी गई है। ट्राइंगल कौन सी है? ट्राइंगल ए बी सी। हम लिख लेते हैं गिवन में हमारे पास क्या है, ट्राइंगल ए, बी और सी। ठीक है, अब हम प्रूव हमने क्या करवाना है कि जो हमारे पास एंगल ए, बी और सी को जब हम बाइसेक्ट करते हैं तो क्या वो एक पॉइंट पे आके मीट करती है, क्या वो एक पॉइंट पे आके कंकुरेंट होते हैं कि नहीं, ये बात हमने प्रूव करवानी है। टू प्रूव, प्रूव हमने क्या करवाना है कि जो बाइसेक्टर्स हैं, the bisectors, the bisectors of angle A, angle B, ये बात शो करती है एंगल को, and angle C are concurrent. ये बात हमने प्रूव करवानी है कि क्या वो एक पॉइंट पे आके मीट करते हैं, एक पॉइंट पे कंकुरेंट है कि नहीं। अब टू प्रूव कंस्ट्रक्शन में हम वो चीज़ लिखते हैं जो हम खुद से करते हैं। हमने क्या किया, हमने खुद से ही एंगल बी, एंगल बी को आगे तक मूव किया, एंगल सी के बाइसेक्टर को आगे तक मूव किया, फिर खुद से ही हमने क्या किया, ए बी के हमने राइट बाइसेक्टर ली, बी सी की भी हमने राइट बाइसेक्टर ली और ए सी की। इस बात को जो हमने काम खुद से किया, जो डॉटेड लाइंस में हमने काम किया, हम इस सबको हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन में लिख लेंगे। कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन में हमने क्या किया, हमने कहा कि हमने ड्रा किए हैं बाइसेक्टर्स, ड्रा किए हैं बाइसेक्टर मतलब कि एंगल के नासिफ ए और बी के। Draw the bisectors, bisectors of B and C, of angle B and angle C. ठीक है, फिर हमने कहा कि जो कि खुद को किस पॉइंट पे आके मीट करे हैं, आई पे, जो कि एक दूसरे के साथ मिलते हैं, which which intersect at point I, जो कि पॉइंट आई पे आके खुद को मीट करते हैं। फिर हमने कहा कि फिर अगर हम इस आई से देखें तो इस आई से हमने क्या किया था कि ए बी के ऊपर, अगर हम इस आई से देखें तो इस आई ने क्या किया था, ए बी के ऊपर हमने क्या किया कि इसका राइट बाइसेक्टर लिया, तो इससे क्या हुआ कि आई एफ परपेंडिकुलर हो गया ए बी के। फिर हमने इसका राइट बाइसेक्टर लिया था बी सी के ऊपर, तो आई डी परपेंडिकुलर हो गया बी सी के ऊपर। फिर हमने इसका राइट बाइसेक्टर लिया था ए सी के ऊपर, तो आई ई परपेंडिकुलर हो जाएगा सी ए के ऊपर। ठीक है, अब इसी चीज़ को हमने लिख देना है। हमने कहा फ्रॉम आई ड्रा किया हमने, जो हमने ड्रा किए थे बाइसेक्टर, उधर से राइट बाइसेक्टर, तो क्या हुआ कि हमारे पास जो आई एफ है वो परपेंडिकुलर हो गया था ए बी के। इसी तरह हमारे पास जो आई डी था वो परपेंडिकुलर हो गया था बी सी के, एंड और जो हमारे पास आई ई था वो परपेंडिकुलर हो गया था सी ए के। ये बात क्लियर होगी। अब हम इसके प्रूफ स्टेटमेंट्स और रीज़न से प्रूफ करेंगे कि क्या जब हम अपने एंगल्स के बाइसेक्टर करते हैं तो क्या वो एक पॉइंट के ऊपर कंकरेंट होते हैं कि नहीं। हमारा टेबल रेडी हो गया है। चलिए अब हम स्टेटमेंट्स और रीज़न से प्रूफ करते हैं। जैसे कि अगर आपको theorem नंबर थ्री, हम्म, 12.3 अगर आपको याद हो तो उसमें हमने क्या किया था कि हमने प्रूफ करवाना था कि क्या ये राइट बाइसेक्टर के ऊपर है, तो हमने क्या किया था कि इसके एंगल के बाइसेक्टर से प्रूफ करवाया था। अब यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे थोड़ा उल्ट हो गया है। हमने प्रूफ क्या करवाना है कि क्या एंगल बाइसेक्टर है, तो फिर हम क्या करेंगे कि सपोर्ट लेंगे इसके राइट बाइसेक्टर की। वहाँ पे हमने राइट बाइसेक्टर प्रूव करवाना था तो सपोर्ट ली थी हमने एंगल की। यहाँ पे हमने एंगल की बाइसेक्शन प्रूव करवानी है तो हम सपोर्ट लेंगे उसकी राइट बाइसेक्टर की। अब राइट बाइसेक्टर के ऊपर अगर हम इसमें देखें तो यहाँ पे हमारे पास आई डी है वो कंकरेंट होगा आई एफ के, कि यहाँ से जितना डिस्टेंस है यहाँ पे जितना डिस्टेंस है वो एक दूसरे के क्लियर होगा। यहाँ पे ड्रा करने पे तो एक दूसरे के इक्वल नहीं आ रहा, लेकिन आपने इस तरह से ड्रा करना है कि वो एक दूसरे के इक्वल आए। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि जो हमारे पास जो आई डी है वो कंग्रुएंट हो जाएगा आई एफ के। यहाँ पे हमने लिख दिया कि हमारे पास जो आई डी है वो कंग्रुएंट हो जाए आई एफ के। अब यहाँ पे एक बात समझने की है कि ये जो हमारे पास राइट, सॉरी, ये जो हमारे पास जो एंगल का बाइसेक्टर है, अगर इस एंगल के बाइसेक्टर पे अगर हम इस पॉइंट पे करें तो यहाँ से अगर हम राइट बाइसेक्टर ले जाएं दोनों साइड्स पे तो ये आपस में इक्वल आते आएंगे। हर एक पॉइंट के ऊपर, एंगल के हर एक पॉइंट के ऊपर ये जो बाइसेक्टर है ये आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पे हम रीजंस में क्या लिख रहे हैं, हम कहेंगे कि एनी पॉइंट, कोई भी पॉइंट अगर आप ले लें, any point on the bisector, bisector of an angle, bisector of an angle is equidistant, equidistant, is equidistant from its arms. इसका क्या मतलब है, ये जो अभी हमने बात की इसका क्या मतलब है कि कहते हैं कि अगर आप कोई भी एक पॉइंट ले लो एक एंगल के बाइसेक्टर के ऊपर, ये हमारे पास एक एंगल है, ये इस एंगल का बाइसेक्टर है, कहते हैं कि इस एंगल के बाइसेक्टर के ऊपर आप कहीं भी कोई भी एक पॉइंट ले लो तो वो जो पॉइंट होगा वो इस एंगल की आर्म से इक्वल डिस्टेंस के ऊपर होगा, कि यहाँ से और यहाँ से वो इक्वल डिस्टेंस के ऊपर होगा। अब ये बात प्रूव हो गई तो इसको हम नेम दे देते हैं, नहीं नेम रहने दें, ठीक है। नेक्स्ट हम कहते हैं कि हमारे पास ये जो I D है ये कॉन्ग्रुएंट होगा I F के। नेक्स्ट पे हम क्या लिख देते हैं कि हम लिख देते हैं कि इसी तरह सिमिलरली, जिस तरह हमने ऊपर कहा वैसे ही हम कहेंगे सिमिलरली हमारे पास जो I D है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा आई ई के, सेम इसकी रीजंस भी यही होगी, सेम ऐसे ही। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, या ये भी हो गया, ये भी हो गया। फिर हम कहेंगे कि हमारे पास ये जो आई ई है ये कॉन्ग्रुएंट है I F के। यहाँ पे हम लिखेंगे कि हमारे पास जो आई ई है ये कॉन्ग्रुएंट होगा I F के, ठीक है। इसका मतलब है कि हर जो पॉइंट है, ईच हर, हर जो पॉइंट है वो कॉन्ग्रुएंट होगा I D के। ये बात प्रूव्ड है। ये कैसे प्रूव है, चलें इसके, इसको देखते हैं। कहते हैं कि ये हमारे पास एक I D है ना, ये I D इसके भी इक्वल है, ये I D इसके भी इक्वल है। अगर हम ये I D कहते हैं कि कॉन्ग्रुएंट है हर एक के, इसके भी कॉन्ग्रुएंट है, इसके भी कॉन्ग्रुएंट है, ये बात प्रूव है, हमने ये लिख दी। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो अगर हम इसका राइट बाइसेक्टर देखते हैं तो ये इक्वल है, अगर हम इस पे देखें तो इसका भी इक्वल, इस, तो इसका ये मतलब है कि अगर हम यहाँ पे राइट बाइसेक्टर ड्रा करें तो वो भी इक्वल होगा। इसका मतलब है कि एंगल ए, बी और सी के जो एंगल्स के बाइसेक्टर है वो एक पॉइंट के ऊपर मीट कर जाते हैं, ये बात प्रूव है। अब यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट लिखें तो हम लिखेंगे so, so the point I, कि हमारे पास जो पॉइंट आई है is on the bisector of angle A. हम इसको नेम दे दिया फर्स्ट का। कहते हैं कि ये जो हमने बाइसेक्टर की थी, जब हमने इसकी एंगल बी की बाइसेक्टर की तो वो इधर से इक्वल डिस्टेंस के ऊपर थी, एंगल सी की बाइसेक्टर की तो वो भी इक्वल थी। इसी तरह हमने कहा कि अगर हम एंगल ए की बाइसेक्टर करें तो वो भी आई के ऊपर आके मीट करेगी और वो भी इसी तरह इक्वल डिस्टेंस के ऊपर होगी। ये बात हमने यहाँ पे लिखी कि जो पॉइंट आई है वो, ये जो पॉइंट आई है यही बाइसेक्टर है एंगल ए का। ठीक है, नेक्स्ट हम लिख देते हैं also the point, also the point I, हमारे पास जो पॉइंट आई है is on the bisector of angle A B C and angle B C A. इसका क्या मतलब है? कहते हैं कि हमारे पास ये जो पॉइंट आई है ये ए की बाइसेक्टर के ऊपर है। आप कहते हैं कि यही जो पॉइंट आई है ये एंगल ए बी सी के बाइसेक्टर के ऊपर भी है और यही पॉइंट हमारे पास एंगल बी सी ए के बाइसेक्टर के ऊपर भी है। आप सिंपल वर्डिंग में ये लिख सकते हो कि जिस तरह आपने लिखा है ना कि जो पॉइंट आई है ये बाइसेक्टर है एंगल ए का, आप ये भी लिख सकते हो कि जो पॉइंट आई है ये बाइसेक्टर है बी का और सी का। ठीक है, यहाँ पे आपने लिख देना है कि ये बात हमने कंस्ट्रक्शन से प्रूव की है। कंस्ट्रक्शन में क्योंकि हमने ये काम खुद से किया था, हमने खुद से आगे लाइंस ड्रा की थी। नेक्स्ट आप लिख देंगे, इसे ये बात क्लियर है। कहते हैं कि अगर पॉइंट आई एंगल ए का भी बाइसेक्टर है तो यही पॉइंट आई अगर बी और सी का भी बाइसेक्टर है तो इससे बात ये प्रूव हो जाती है कि जो हमारे पास जो आई पॉइंट है वो कंकुरेंट है, वो एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे ए बी और सी के एंगल्स के बाइसेक्टर आके आपस में मीट करते हैं। तो ला-, लास्ट पे हम रिजल्ट अपना क्या लिख देंगे, thus the bisector, bisectors Bisectors of angle A, angle B and angle C are concurrent at I. ठीक है, इसको हमने नेम दिया था फर्स्ट का, इसको हम नेम दे देते हैं सेकंड का। ये बात कहाँ से प्रूव है? फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 से। वन इक्वेशन आप भी लिखे थे, ठीक है, 1 एंड 2 से। ठीक है, अगर हम इस, अ, मसले को समराइज़ करें, इस theorems को समराइज़ करें, तो वो ये था कि हमने क्या प्रूव करना था कि हमारे पास जब हम एंगल ए, बी और सी के बाइसेक्ट करें तो वो एक पॉइंट के ऊपर आके मीट कर जाएं। हमने इसके बाइसेक्टर को ड्रा नहीं था किया, ये भी बाइसेक्टर हमने खुद से ड्रा किए थे। जब हमने इनके बाइसेक्टर को प्रूव करवाया तो हमने ये भी लिखा, फिर हमने ये लिख दिया कि अगर हम इसका बाइसेक्टर लें तो वो भी आई के ऊपर ही आएगा, बी और सी का भी बाइसेक्टर आई के ऊपर आ रहा है। तो फिर हमने लास्ट पे ये रिजल्ट लिख दिया कि angle B C, angle A, B और सी के जो बाइसेक्टर हैं वो आई के ऊपर मीट करते हैं।